मेरे हर वीडियो में बहुत ही महत्तुपूर बात एक जरूर होती है हो सकता है कि वो बीच में आ जाया या बाद में हो लेकिन एक शीखने की बात होती है जो हम अध्यन के दोरान, पढ़ाय लिखाय के दोरान इतना जीवन जीते हुए पढ़ने के बावजूद भी हम भूल जाते है या हमें याद नहीं रहता, या बताते वक्त हमें वो बात याद नहीं आती तो आप मेरा पूरा वीडियो जब देखेंगे तब निश्शित रूप से आपको बहुत को सीखने को मिलेगा तो जब तक पूरा वीडियो नहीं देखना होता है तो मेरे बारे में आपकी धारणाएं पता नहीं किस तरीके से तुरंत आपने देखा शुरू किया और बंद कर दिया तो जो भी मन में बन गया हो तो मेरा लॉजिक मेरे मन में जो चीज है वो आप तक पहुच नहीं पाती इसलिए अगर नहीं देखना है तो अभी इसको बंद कर दिये मत देखिए नहीं तो पूरा वीडियो देखिए जब पूरा आप देखेंगे तो निश्चित रूप से आपको एक ऐसा ज्यान प्राप्त होगा जो आपको लगेगा कि ये बात तो मैंने कभी ध्याने ही नहीं दिया था तो ऐसा करें आप पूरा वीडियो देखिए दिखे जैसे हम बताने जा रहे हैं फिर नई चीज़े सब को पता है उसके बाद भी हम उसे अक्सर भोल जाते हैं याद नहीं आता जैसे वन और एंड हाफ लिखना है mathematics है लेकिन इसको GKS समझ लिजीए, GS समझ लिजीए general studies है जो सब किसी को आने ही चाहिए तो जैसे हम लिखते हैं कि 1.5 ये centimeter ऐसे लिखा हुआ है किसी question में और ये 1.5 ही तो होता है centimeter लेकिन अगर हम कह दें कि आप rupees लिखें तब भी 1.5 अगर हम कह दें डेढ़ लिटर पानी ले आओ तो डेढ़ यानी 1.5 इतने लिटर ये rupees हो जाता है और ये centimeter हो जाता है अब यहाँ पर एक गौर करने वाली बात ये है क्या ये तीनों सही हैं देखें लिखने की भासा में तो सही हो सकते हैं लेकिन एक खास बात है जो मैं जे आपको बताना था इसलिए मैंने एक खास तोर पर दो-तीन मिनट का वीडियो है जो डाला हूँ और इसको देखिए तो आपके समझ में आएगा कि हाँ ये तो बात आपने कभी गौर ही नहीं की थी तो देखिए कैसे जैसे जब हम वन एंड हाफ लिखते हैं जैसे सेंटी मीटर है तो वन एंड हाफ लिखते है तो वन क्या है वन सेंटी मीटर है लेकिन अगर अलग-अलग बोला जाए तो ये फाइब क्या है 5 mm है तो देखे 1 cm में mm होते कितने है 10 तो 10 का half कितना होता है 5 तो ये 1.5 cm बिल्कुल सही लिखा हुआ है ठीक है लेकिन यही बात अगर rupees में लिखना हो पैसे लिखने हो कि आप 1 and half रुपया लिखिए point में लिखना है आपको तो 1 and half फिर ये half का मतब तो यही होता है सारे लोग लगवगी बताते हैं लेकिन ऐसा नहीं है वहाँ जब हम 1 and half की बात करेंगे तो half के समय इसके बाद का point जो पैसे का आता है तो 1 रुपय में कितने पैसे होते हैं उसका आधा करिए एक रुपय में 100 पैसे होते हैं और 100 पैसे का half करेंगे तो 50 आएगा तो यह रुपी जब लिखा जाएगा तो 1.50 लिखा जाएगा जबकि अकसर कोई कह रहे ही सकता कि आप 1.5 डेढ़ नहीं है 1 and half नहीं है बिलकुल है ये भी है और वो भी है लेकिन एक समझदारी एक पड़ी लिखी वासा एक ज्यान युक्त तो ये ध्यान रखना है अब इसी में जिसे लीटर की बात आजाए लीटर अब लीटर लिखना है 1 and half लीटर तो 1 लीटर प्लस half लीटर half लीटर क्या होता है half लीटर का मतलब होता है एक लीटर में जितने ml और होते हूँ भाई आगे ml लिखा जाएगा न ये लीटर है उसके बाद ml होता है तो ये होता है 1,000 तो 1,000 का half कितना होता है 500 जब हम लीटर की बात करेंगे या किलोग्राम की बात करेंगे तो देखिए जैसे जब कहा जाता है कि 1,500 केजी चीनी ले ओ तो ध्यान से देखिए उसको तो क्या रखता है वो वो 5 ये नहीं रखता है वो 1 केजी रखता है और 500 ग्राम्स और रखता है तब जाकर कि उसका ये होता है तो यहाँ पर यह ध्यान देनी होगी है कि यह तीनो बाते एक ही है लेकिन लिखते समय यह ध्यान रखना है कि जो point के बाद का number है वो पहले वाले number में कितने होते हैं उसका half लिखना है कितने digit तक यह 9th class में बताया भी जायाएगा जब कोट इमान और सार्थक अंकों की चर्चा होगी तब देखे यहाँ पर कहां तक सार्थक अंक मतलब जहां जिसकी value हो उतना लिखना है ना आपको तो इसके बारे में तो फिजिक्स का जब यह चेप्टर पताएंगे तो वहाँ पर 1.500 होता है तो यह 500 और 1.5 और 1.50 यह सब 1.5 ही है लेकिन लिखने का तरीका अलग-अलग है कब कहां लिखेंगे इसको ध्यान में रखना है क्योंकि यह नमबर के बाद वाला point के बाद वाले नमबर को ध्यान रखना है कि वो है क्या, जैसे ये किलो ग्राम है, ये ग्राम है, तो ये एक किलो ग्राम में कितने ग्राम होते हैं, उसका हाफ, एक किलो ग्राम में 1000 ग्राम होते हैं, 1000 का अधा 500 ग्राम, तो जब भी हम इसको लिखेंगे किलो ग्राम को, तो 1.5 न लिख करके, 1.500 लिखें, तो सुद्ध तो भासा में आप लिख पाएंगे या समझ पाएंगे आप अन्य बच्चों को या किसी को गी और बता पाएंगे कि दोनों में डिफरेंस क्या होता है। है नग्यान बर्दकबाद जानकारी में आपको रिवाइज हो गया पहले पढ़ा तो था आपने लेकिन अब सब माइंड में नहीं रह गया था तो मैंने सोचा किसको रिवाइज करा दिया जाए। जानने को मिलेगा धन्यवाद।